असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शाजेव और आप देख रहे हैं इस एपीटक यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में हम वीववी 17 के बारे में बात करेंगे थी क्या क्या स्पेसिफिकेशन हैं यह कॉप लाउंच होगा और इसकी क्या प्राइस होने वाली है तो आज की वीडियो में हम यही सब बात करेंगे तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिजाइन की तो फ्रंट साइट पे जो हमें इसकी देखने को मिलेगी इसकी वाटर प्रॉप नॉच जिसके अंदर हमें इसका जो कैमरा है वो देखने को मिलेगा और इसकी जो राइट साइड है वहां पे हमें इसकी जो वाल्यम लपर कीज है वो देखने को मिलेगी और इसको जो नीचे वाली साइड है वहां पे हमें इसका 3.5 mm jack और इसके साथ ही हमें हमें इसका microphone और साथ इसके इसके speaker skills हैं वो देखने को मिलेगा इन speaker skills के साथ ही हमें इसके जो दुग्यान में इसका जो Micro USB port है वो के लेगी जो चार्टिं के लिए जूद होगी बात करने इसके जो डिस्प्ले है उसकी बात करें तो हमी जिसके अंदर हमें इसके अंदर इसके देखने को मिलेगा वो 6.45 इंची का इसी तरह बैक साइड में केमरा है वो 13MP का है और इसका अपर्चर 2.2 इससी तरह थर्ड केमरा है उसका जो megapixel है वो 2 है और वो एक depth sensor है जो के background blur के लिए इसमाल होगा और जो हमारा black camera video record करेगा वो 30 fps 1080 resolution की video record कर सकता है इन cameras के नीचे ही हमें इस TLED flash देखने को मिलेगी बात कर लें इसके internals की तो इसके अंदर हमें एक ही variety देखने को मिलेगा जिसके अंदर हमारे पास 4GB RAM और 128GB की जो storage है वो देखने को मिलेगी इसकी जो cards load है वो 256GB का cards work कर सकती है operating system इसके अंदर जो हमें देखने को मिलेगा वा android 9 देखने को मिलेगा chipset इसके अंदर हमें जो देखने को मिलेगी वो media tech mt6765 nilio 335 है और यह एक octa port processor है इसके अंदर जो charge ports हैं वो 2.3 GHz की cortex A53 की clock है बात करने इसके sensor की तो इसके अंदर हम accelerometer compass proximity और इसके जो fingerprint sensor है वो भी देखने को मिलेगा जो के back side पे हमें देखने को मिलेगा camera वाली side पे बैटरी जो इसमें हमें देखने को मिलेगी वो 5000 mAh की बैटरी है और एक वो non removable battery है इसके अंदर जो हमें charging देखने को मिलेगी वो dual engine fast charging देखने को मिलेगी जो के 18 watt की है तो यहां बैटरी वाली side से यह कापी अच्छी है किके 5000 mAh की है जो के आपका 2 तीन easily हिकाल देगी यह में तब तकिली अलाव तेखने